नमस्कार आप दीखरेज, यूटर प्रदेश, उत्राखर्णा और मैं हूँ आपके साथ मॉनिका ग्रोवर लाउड अजान नहीं चलेगी भाईजान, ये लगतार इस वक्त देश भर में आवाज गूंच रही है इस मुद्दे पर आज हम गंभीरता के साथ बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर बड़ी खबर कर लेते हैं, लाउड स्पीकर पार तेज आवाज में आजान का देश भर में विरोध हो रहा है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, तेज अवाज में लाउड स्पीकर पार जिस तरीके से आजान की जाती है देश भर में उसका विरोध हो रहा है, महराश्च के बाद यूपी, तमिलाडू, असम में भी आजान का विरोध हो रहा है वरणसी में आसान के जवाब में हनुआन चालिसा का पाच शुरू हो गया है वरणसी में लाउड स्पीकर से हनुआन चालिसा बजाए जा रही है लाउडी स्पीकर से अजान बजाने के खिलाब महराश्च शुरू हुआ विरोध हम देश भर में पैल गया है पीम नरंदर मोदी के संसधियक शेतर वारानसी में भी अजान की तेज आवाज का खिलाप लोग खड़े हो गए हैं और अजान के जबाब में लावडी स्पीकर के जर्य हनुमान 40ा बजाने लगे हैं इस तरह से काशिक 101 मंदिरों में लावडी स्पीकर से हनुमान चाली सा बजाने की योजना है 101 मंदिर चिन्दित की हैं, हर मंदिर में लवडू सपिकर लगेगा और सुभा-सुभा बहदिक पार कोगा, सुपरभात कोगा कि अब हम भी Ahnuman Čमान चालिसा का पार पार करेंगे और फुल वैलूम में करेंगे, जिसने उनको समझ में आवे कि जब तीज आवाज में जब लाओडी स्पीकर बसता है तो कैसा लगता है वारारसी में हनुमान चालीसा शुरू हो गया है तो वहीं अलीगड में कीस चौराहों पर लाओडी स्पीकर लगाने की तैयारी है इसके लिए हिंदू संगठनों ने प्रशासन को अरजी भी दी है हनुमान चालीसा के लिए लाओडी स्पीकर खरीदने के मकसद से ए बी वीपी ने चंदा जुटाना भी शुरू कर दिया है महराश्र में एमेनस ने लाओडी स्पीकर से आजान बजानी के खिलाब जो मोर्चा खोला वो सिर्फ उत्तर प्रदेश तक ही नहीं बलकि तमिलाडू होते हुए असम तक पहुँच गया है असम के एक संगठन कोटूम्ब सुरक्षा मिसन ने मस्जिदों से लाओडी स्पीकर हटाने की मांग कर डाली साफ है कि लाओड अजान पर कोने कोने में मचा घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है बिरो रिपोर्ट जी मीडिया अजान लाओड स्पीकर पर होती है और उसके विरोध में यह कहिए कि उसको बिल्कुल मुकाबला देते हुए अब हनुमान 40 का पार्ट भी जगा जगा होने लगया है लाउट स्पीकर पर पहले तो आपकी प्रतिक्रिया में इस पर चाहूंगी चले चकरपाणी जी महराज का हम बहुत जल्द रुख करेंगे पहले प्रमोद का रुख कर लेते हैं अलिगर्ट से हमारे साथ जड़े हैं प्रमोद अलिगर्ट में जगा जगा चंदा एकठा किया जा रहा है लाउट स्पीकर के लिए हनुमान चालिसा का पाठ हो रहा है किस तरीके का महौल बहले वहाँ नजर आ रहा है क्योंकि एक तरफ अजान की आवाज मुसलिम अबादी वहाँ जादा है और दूसरी तरफ हनुमान चालिसा का पाठ लाउट स्पीकर पाठ जे बुलकुल देखिए अलिगर्ड में तमाम जो हिंदू संक्तर से जड़े हुए यह वहाँ है उन्होंने सीधे तोर पर एलान किया है कि किस चोड़ाओ पर लाउट स्पीकर लगाए जाएंगे और इस पीकरों को लेकर चंदा जो है लगातार पिछले दो दिन से हिंदू संक्तरनों द्वारा एकटा किया जा रहा है इसके लावा आज की बात करें तो आज जो है अलिगर्ड में हनुआन चालिसा का पार्ट भी होगा और इसको लेकर भी तैयारिया पूरी चल रहे हैं चली हालांकि लाट स्पीकर लगाने को लेकर कल जो है जिला परसासन को हिंद क्योंकि जब प्रसासन को उनसे कोई परिशानी नहीं है उनसे कोई परिशानी कर रहे हैं उनसे कोई परिशानी तो हम भी अपने घर बर हनुमान चालिसा का पार्ट कर जी सकते हैं अपनी कोलोनी में हो यह मुहिम चलाई जा रही है आज यह मुहिम स्टाट करी जा रही है औ और ये डेली वाई डेली परक गॉलॉनी, आज यह हमारी कॉलनी में होगी, कल दूसरी कॉलनी में होगी और ये पूरे लीगर के अंदर हनुमान चारीसा का पाथ होगा और हम अपने बडे भाई स्वीटी चोधरी का भी समर्थन करते हैं और हम उनका चंद्धा एकट्टा करेंगे और जो हमारे बड़े वाई एकीश चौराओं पर स्पीकर लाड़ स्पीकर लाइंगे उस पर भी चौराओं पर जाए जाकर हनुमान चालीसा का पार्ट करा जाएगा तो आपने देखा ये वो लोग है जो आज हनुमान चालीसा पड़ेंगे और उन्होंने सिद्धे तोर पर कहा है कि आज इसका सुभारम किया जा रहा है और जिस चौराओं पर लाड़ स्पीकर लगाए जाएंगे वहां तमाम जगा पर हनुमान चालीसा का पार्ट हाँ आजान के आवाजें लौट कर पर हमेशे से सुनाई देती ही है एक तरह से मुकाबला देखने को मिल रहा है वन аст और तेश में लौट कोई नियम नहीं धुरनी प्रदूशन को लेकर नियम लेकिन लौट पीश कर कोई नियम की जा सकती है लेकिन आप ये देखिए अगर ये competition चलता है एक तरफ हनुमान चालिसा और एक तरफ अजान चलेगी तो कहीं न कहीं लोगों का नुकसान जरूर है उसमें भी तमाम वर्ग के जरूर करना पड़ेगा आप देख सकते हैं रमजान का महीना चल रहा था नौरात भी चल रहा था तो जितने भी देवी जी के मंदिर थे वहाँ पर पूजा पाट की जो भी आवाजे थी वो सुनाई देती थी घंटा गडियाल सुनाई देता था तो और अगर हम आजान की बा साउन पॉलिशन होगा इसके लाव और कुछ निजर नहीं आएगा बिल्कुल लोटेंगे मैयूर आपके पास भी चकरपाणी महाराजी का रुका लेते हैं चकरपाणी महाराजी का ये बार आपने बेवाकी के साथ इस मुद्धे पर अपनी राय रखी है आपको नहीं लग गया है लाव स्पीकर सवाल इस पात का है इसको हमें समझना होगा हम लोग जब छोटे थे हमें याद अभी भी आ रहा है कि सभी मंदिरों पे इतने जादे लाव स्पीकर लग करके और हनुमान चली सा सुबही सुबह होता था शहर मंदिरों पे खरीवन धीरे दीरे लोगो की समस्या देखे छात्र है मरीज है वहीं के लोगों ने कहा कि लाव स्पीकर जादे आवाज है दीरे दीरे मंदिरों से लाव स्पीकर उतर गई और मंदिर तक सिमित हो गया लेकिन मस्जिदों के क्या इससे थी है मस्जिद बढ़ता गया लाव स्पीकर बढ़ता गया आज आज ये राष्टी समस्या हो गई, आज ये समाजिक समस्या हो गई, अभी हमसे पहले जो बोल रहे थे कि देखिए दो लोगों में कमपटीशन होगा, सवाल कमपटीशन ऐसे नहीं हो रहा है, कमपटीशन तो सुरू ही नहीं हुआ है, उस ध्वनी पर दूसर को रोकने के एक बेक्तिकों पर रादो सब तुठा करके लेके आजाए, और खुद भी लोग उठी इतने सालों से जागरुक नहीं हुए क्या, खुद उठकर के महज़ीपे चले जाए, तो सवाल इस बात का है, कि लोगों को जागरुक होना होगा, ये समाज देश हमारा भी है, आपका है, सबका है, इसलिए जो नहीं चाहता है सुनने के लिए, कि लाउस्पीकर की सुबह सुबह हमें आवाज सुनाई दे, उसको क्यों सुना रहे है, जबर जस्ती, चात्र है, मरीज है, और दूसरे समुदाई के लोग है, तो ये बिल्कुल बंद होना चाहिए, कई न कई सरक चाहिए, जो आप बात कहरे हैं, बिल्कुल चीक बात है, आप खुद भी कह रहे हैं, कि देखें, चात्रों को समस्याय होगी, जागरुक करने की क्या ज़रुद है, लोग जागरुक है, जिसको आना होगा, वो खुद आ जाएगा, तो ये बात तो हन्वान चाले साम, मंदि के लिए ये भी हो सकती है, अगर हम भी इसी तरीके से करेंगे, तो ये महौल को खराब करेंगा, एक्जाम सिर पर है, बच्चे भी प्रभावित होंगे से, क्यों ना ये सल्यूशन निकाला जाए, कि इसकी कंप्लेइन की जाए, कोई ऐसा रास्ता क्यों नहीं ढूंडा जा उतर दे मेरे सवाल का से ये है, कि सरकार को एक सक्त और कठोर समाज और राष्ट हीत में कानूं के इंद्रियास तर पे बनाए, कि कोई भी प्रकार का, किसी भी प्रकार का लाव स्पीकर अब नहीं बजेगा, कोई भी द्वनी पर दूसर्ण के चाहिए, बैंड वाजे ही हो, क्यों नहों उसको प से अगर कोई सवाल करना चाहिए, तो कर सकेंगे, मौलाना अब्दुल जी स्वागत आपका जी मीडिया पर, मौलाना साब सीधा सो सवाल करूंगी, देखिए, एक वन उन वन कॉंपिटीशन का महल देश में बन गया है, अजान लावड स्पीकर पर होती है, उसका जवाब लावड हन्मान 40 से दिया जा रहा है, क्यों जागरू करने के लिए आपको लावड स्पीकर की आवश्यक्ता पढ़ रही है, क्यों बुलाने के लिए लावड स्पीकर की आवश्यक्ता पढ़ रही है, जुसको आजान के लिए आना होका मश्युदों में आ जाएगा, देखिए, आजान का मतलबी होता है, कि नमाज और काम्याबी की तरफ जो है, लोगों को बुलाया जाए, यह तो इ अधर्म नहीं है, बलके धर्म के लिए लिए और दंदा हो रहा है, और यह तो पर्टिकिरियां में जो कुछ भी होता है, उसको पुजा अभाव से नहीं जोड़ा जा सकता है, यह राज़ी की हो रही है, तो आप लावड स्पीकर पर आजान को सही मानते हैं या गलत मानते ह अधुल जी, यह सवाल मैं आपसे करूंगी, कि आप कह रहे हैं काम्याबी की तरफ बुलाना, हर कोई काम्याबी की तरफ अग्रिसर होना चाहता है, बढ़ना चाहता है, तो लावड स्पीकर के आवशक्ता ही क्यों है, लोगों के मन में अपने धर्म के प्रतिभाव है, वे स्वेम आ जाएंगे तो कर दोंगे दोग आजिए कर लेंगे आधान का मतलब यह होता है कि जो लोग मस्जिद में बुलाया जाए उसको या नमाज का वर्स हो गया है अब नमाज पर लो गया है आप दो जी चाहिए इसलाम में यह लिखा है कि लाउड स्पीकर के जरिये ही तो जितना जो है जैसे मिनार से खड़े हो करते थे नीशे देते थे तो आवास को ज्यादा ज्यादा दूर तक पहुचाने के लिए आदान होती है तो हिंदु धरम में भी नहीं लिखा हुआ है या आपके ये बताए वो आपको वना मान कॉंपटीशन दे रहा है या रग होता है तो यह कहां हिंदु धरम में लिखा है तो हमीं चक्रपानी जी इसका जवाब देंगे पुछिए उनसे यह कहां लिखा हुआ है घनुमान का लिशा या रज जगा जो है और जो आन ये चीज़े जहें लाविश्क कुगर पर किया जाए यह जवाब देंगे बता रह तो भक्ति के अंतरकत जो है भजन करना भक्ति के अंदरकत सत्संग करना भक्ति के अंदरकत जागरन करना भक्त प्रमात्मा को प्रसंद करने के लिए भक्ति करता है भजन करता है और लावस्पीकर से हो कर सकता है उसको पूरी तरह उसको मंजूरी है और भक्ति उसके माद् इसलाम में प्रमात्मा को खूज करने के भजन नहीं का सकते हैं। इसलाम में प्रमात्मा को खूज करें। लेकिन आपके ऐसा नहीं, आपके आजान का मतलब होता है, लोगों को बुलाना कि आप मस्जिद में आकड़के अब नमाज परो, निराकार की उपास्तर परो जो भी जैसे आपके। उसी भक्ति के लिए हो आदाम जो है, भक्ति करने के लिए आओ और कम्यादी की दवब आओ। आप कर सकते आपके लिए यहां के लिए हराना चाहिए आपको तो नहीं मानना चाहिए, लेकिन हमारे आप तो मानने है भाई। हम तो हम तो भजन काएंगे, हम तो भजन कर सकते हैं, हनुमान छीजिया कर सकते हैं भोप पिचास निकट नहींयावे महा दीर विल्ट जब नपतगावे न शयोत अंहरे जमत्त अनुमान भूइरा खत्रादवे संगत्त च्रणमान खुलावे मन क्रम अबर्चन ध्यान जो लावे सब मेराम तक फिराजा तिर्केर काई सकर तुमताजा सबाल इस बात का हम तो कर सकते हैं ना भाई हम तो मुमानिता भजन करेंगे और भजन तो हर सनातनी को करने चाहिए उसे भगवान खुस होता है सब तो ग्यानी हो नहीं सकता और सब बैरागी भी नहीं हो सकता तो इसलिए भजन तो हमारे हर सनातनी को करने चाहिए और हम तो कहेंगे कि लेकिन आपके भजन कर नहीं है तो भजन जब नहीं है तो क्यों मैं प्रतिबन लगा रहे हैं आप कितनी सुर्भागे की बात है आप किया भजन नहीं है भजन नहीं कर सकते लेकिन आपकर होगे लास्पिकर से हमारे भजन नहीं है भगवान खुस्तों के तो आप मना कर रहे हो यहीं चीज़ है जो हम बार के रहे है एक करेगा दूसरा करेगा और उसका जवाब फिर पहला देगा फिर उसका जवाब दूसरा देगा लोटूंगे आपके पास एक बड़ी कबर आ रहे है बड़ी कबर करो करते हैं केंद्रिय मंत्री संजीर बालियान ने बड़ा बयान दिया है कि हम सभी को कानून का पालन करना चाहिए संजीर बालियान केंद्रिय मंत्री है बड़ा बयान दिया है आजान विवाद कोले कर लाउट स्पीकर के विवाद कोले कर जिस तरीके से आजान कोले कर सवाल खड़े हुए उसके बाद हनुमान चालिसा लाउट स्पीकर के माधिम से बजनी शुरू हुई अलग-अलग स्थानों पा देश भर में इस तरह की तस्पीरे सामने आ रही है उसको लेकर केंद्रि मंत्री संजीव बालिया ने भी अब बड़ा बयान दिया है वापस से अपने महमानों का मेहा पारुक करूँगी मौलाना अब्दुल साहाब मैं आप से सवाल करूँगी देखे द्वनी प्रदूशन को लेकर कई नियम है तो नियमों का पालन आखिर क्यों नहीं किया जा रहा है आप इसको करिए चलिए अगर आप करना चाहते है तो करिए तो नियंत्रण होना चाहिए न इतनी दूर दूर तक आवाज जाए इतनी हाई वाल्यूम की क्या हो शक्ता नियंत्रण में रहकर भी तो काम किया जा सकता है पिल्कुल किया जा सकता है और हमने आपके चैनल के दरजनों बार इसके मुद्दे पर भास कर चुके हैं और हम कारें कि जो नियाले ने जो है जो उसको सिमित किया है और जो जो दस मिल से जो है वो ज्यादा आवाज को आपने कर सकते हैं तो वह तर्वाइ इस तर्वाइ टर्वाइकर एक आथाथी तर्वाराइक अब यह ताहरा टेंग अब भॉल्पू चला दीज्ए चारह तरप जो है और जब अगा यह आजाए पुस्दॉर मचाये अगाई आदान कयोता है मैं गमभीलता और शलीका अजाए और जाहिए और श तमान मेरे साहियोगी भी जुड़े हुए हैं, मयूर है, कनहिया है, जैपाल है, उनका भी मैरुक करूँगी, चक्रमाणी बाहराजी भी हमाँ साथ जुड़े हुए, लेकिन उससे पहले वाग, यहाँ पर एक छूटे से ब्रेक का है जल्द लाटिंगे.